हाय गाइस, SIP में कैसे Invest करे पार्ट टू में आपका स्वागत है। पहले पार्ट में अपन देखा था कि SIP में Invest करने के चार बेनिफिट्स क्या है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि एग्जैक्टली कितने रिटर्न्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपने जो फाइनेंशियल गोल है उसके हिसाब से अपने को SIP Invest करना पड़ेगा, क्योंकि काफी बार ऐसा होता है कि अपने को रिटर्न जितना चाहिए उतना वो फंड्स नहीं देता है एंड बाकी फंड्स देते हैं। तो selection of fund is very important and that depends on आपका फाइनेंशियल प्लानिंग, आपके कितने लायबिलिटीज है, आपको कितना पैसा रिक्वायर्ड है। जितना आपका रिक्वायरमेंट ज्यादा रहेगा उतना आपको पैसा ज्यादा Invest करना पड़ेगा, या फिर पैसा Invest कम करो, ड्यूरेशन ज्यादा होना चाहिए। तो दोनों में से एक आपको करना पड़ेगा, या तो ड्यूरेशन बढ़ाना है अगर अमाउंट कम है, एंड ड्यूरेशन कम है तो अमाउंट बढ़ाना है, बट काफी और अमाउंट बढ़ाने से भी रिटर्न्स नहीं मिलते। सो एटलीस्ट मैंने कहा था कि पाँच से दस साल का होराइजन होना जरूरी है, है ना। एक दो साल में रिटर्न्स आना मुश्किल होता है, तो थोड़ा five ten year plus is a very good period जहाँ पे आपको जबरदस्त रिटर्न आ सकता है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको जो एक कैलकुलेशन दिखाना चाहता हूँ, जो मैंने आपको कहा था कि SIP कैलकुलेशन है, तो ये Angel की वेबसाइट पे है। एज I said कि आप you invest for a longer duration, यहाँ पे आपको दिख रहा है ट्वेंटी थाउजेंड अमाउंट डिपॉजिट कर रहे हैं आप पच्चीस साल तक। ट्वेंटी थाउजेंड इज मैनेजेबल, मैंने वैसे बहुत अमाउंट नहीं बोला है। करंट जो इनकम है लोगों का उसके हिसाब बीस हजार तो मैनेजेबल है। Even if you expect twelve percent return, जो काफी रियलिस्टिक है, you can ask anyone, I am not putting fifteen percent, twelve मैंने एकदम रियलिस्टिक लिया है, तो भी आपको तीन करोड़ उन्नीस लाख हो जाते हैं, मतलब साठ लाख के तीन करोड़ उन्नीस लाख हो जाते हैं। ये बारह परसेंट बहुत मिनिमम है। If you put money for twenty five years, आप रैंडमली आप चेक करना रिटर्न्स पंद्रह परसेंट तो आराम, you can ask anyone, पंद्रह परसेंट तो आराम से आते हैं, बट अपन ने कम पकड़ा, अपन कंजर्वेटिव प्रिंसिपल पे काम कर रहे हैं, तो तीन करोड़ रुपए मिल सकता है। This is the way you can plan your retirement. तो even if you start retirement SIP for you at the age of twenty five, you can retire at the age of fifty. And अगर आपको इसमें से कोई बिजनेस करना है, खुद का स्टार्टअप स्टार्ट करना है, you will have full freedom to do whatever you want. तो काफी लोग बिजनेस करना चाहते हैं, बोलते हैं हमारे पास फंड्स नहीं है, तो ऐसा भी करो, खुद के फंड बनाओ एंड then start करो, बिकॉज अपने को रियलिस्टिक कॉल लेना पड़ता है। मेरी इच्छा तो बहुत सारी है, बट फंड्स होना जरूरी है। So what time it required to grow, we have to give that much time. तो बस पेशेंस रखना है SIP में, you will get very good returns. Now कुछ स्कीम्स में जो मैंने uh, मेरे हिसाब से आपको बता रहा हूँ, बट अगेन आपको बताऊंगा कि आप आपका रिसर्च करो, this is only for information कि क्या क्या क्राइटेरिया होते हैं, कैसे आप डिसाइड कर सकते हैं। तो H D F C standard life discovery funds है, तो बेसिकली जिनको लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना है उनके लिए बहुत बढ़िया फंड है, करेक्ट ना। तो उसका एनएवी जो था वो आठ जनवरी का मैंने दिया है थ्री फोर्टी फाइव रुपीज़, ये आठ जनवरी का है। रिटर्न देखो पाँच साल के रिटर्न चौबीस परसेंट है, मैं आपको पच्चीस साल बोल रहा हूँ, बस वही आप रिटर्न पे ध्यान देना। दस साल के अभी तक आए नहीं क्योंकि स्कीम नया है। एंड उसका एसेट अंडर मैनेजमेंट है one crore twenty three one lakh twenty three thousand, मतलब बारह हजार one two three four five point sixty seven crore, उतना वो एसेट्स, उतना investment उस फंड में हुआ है। कितने रिटर्न से पाँच साल के चौबीस point six percent. H D F C standard life discovery fund. Second जो फंड है वो Aditya Birla Sun Life individual multiplier fund, ये भी लॉन्ग टर्म के लिए है। ये ऐसे कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन थाउजेंड करोड़ है उससे ज्यादा है, तो ब्लू चिप कंपनियां बोल सकते हैं, बहुत बड़ी कंपनीज है, करेक्ट ना। तो ये लार्ज कैप में इन्वेस्ट करते हैं जो आराम से परफॉर्म करते हैं, बट अच्छा करते हैं। तो ये किन के लिए बेस्ट है? अगर आपका रिस्क लेने का कैपेसिटी कम है, आपको Share Market से डर लगता है, तो ये बेस्ट फंड है क्योंकि they put money in large cap. And इसका बेंचमार्क है निफ्टी मिड कैप हंड्रेड, पाँच साल का रिटर्न नाइनटीन परसेंट है, दस साल का रिटर्न बीस टका है। मैंने वो आपको कैलकुलेशन भी बारह टक्के से दिखा है, एकदम कम दिखा है, पंद्रह परसेंट तो आप आराम से अज्यूम करो, बट ये अपन कम पकड़ के चलते हैं क्योंकि काफी लोगों को डर लगता है Share Market में, बोलते हैं हम एफडी में इन्वेस्ट करेंगे, एलआईसी में करेंगे। सी एफडी एलआईसी की investment six to eight percent है और इन्फ्लेशन दोस्तों दस परसेंट से ग्रो हो रहा है, तो आपको ऐसी जगह पे पैसा डालना है which will beat the inflation, है ना। अदरवाइज आपको फिर रिटायर होंगे ही नहीं, रिटायरमेंट में वापस नया जॉब ढूंढना पड़ेगा, नया काम ढूंढना पड़ेगा। Next Bajaj Allianz accelerator mid cap fund, तो ये नाम ये मिड कैप फंड में इन्वेस्ट करता है। जैसे लास्ट ईयर मिड कैप ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, है ना। तो उसका एनएवी सत्तर रुपए था, एसेट अंडर मैनेजमेंट लगभग साढ़े पाँच हजार करोड़ है, बेंचमार्क जो उसका है निफ्टी फिफ्टी है, फंड मैनेजर दिया है मैंने। रिटर्न्स पाँच साल के सत्रह परसेंट है, दस साल के अठारह परसेंट है, मैंने कैलकुलेशन बारह परसेंट दिया है, एकदम रियलिस्टिक है। पंद्रह आप आराम से पच्चीस साल में तो you select any random mutual fund, आप बोलेंगे सर पंद्रह परसेंट से ज़्यादा ही है। तो बहुत डिसिप्लिन में एकदम किसी को समझेंगे नहीं, आपका तीन चार करोड़ का फंड बन जाएगा। ICICI Prudential opportunity fund, correct ना। सो बेसिकली ये अलग अलग डाइवर्सिफाई स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है, करेक्ट ना। अलग अलग इंडस्ट्री में पैसे इनका जाता है। इसका एनएवी उनतीस रुपये है जनवरी का, रिटर्न्स पाँच साल के दस साल के अराउंड पंद्रह परसेंट के आसपास के रिटर्न्स है। अपन पच्चीस साल का प्लानिंग कर रहे हैं, अगेन गुड फंड।
Then PNB met life करके एक फंड है जिसके रिटर्न पांच साल के इक्कीस परसेंट है एंड दस साल के रिटर्न एटीन पॉइंट फोर परसेंट है, करेक्ट ना। सो दिस इज मतलब मोस्टली ये हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए जिस तरह की कंपनीज है जो हेल्दी लाइफस्टाइल प्रमोट करते हैं ना, उस तरह के शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं। हर एक म्यूचुअल फंड अलग अलग सेक्टर होता है, कोई ऑटोमोबाइल में करता है, कोई हेल्थ केयर में करता है, अलग अलग सेक्टर में वो भी आपको देखना है। मतलब म्यूचुअल फंड लेते समय वो भी देखो कि वो कौन से सेक्टर में इन्वेस्ट कर रहे हैं और वो सेक्टर अभी कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, क्योंकि दैट इज आल्सो इम्पोर्टेंट। तो ये कुछ फंड्स मैंने आपको दिखाया है जिसको आप ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं, बट आप खुद का पढ़ाई कीजिए, खुद का रिसर्च कीजिए एंड अकॉर्डिंगली इन्वेस्ट कीजिए। तो गाइज अगर आप फ्री में DEMAT ACCOUNT खोलना चाहते हैं ना, आज से ही एसआईपी स्टार्ट करना चाहते हैं, तो नीचे लिंक दिया उसको हिट करना है and create your free demat account and start SIP today only. And one more thing, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना है एंड हमारे चैनल को प्लीज फॉलो भी करना है। Thank you so much.